क्लास आठवीं के बच्चों, जय हिंद। स्टूडेंट्स, आपके समक्ष नागरिक शास्त्र विषय का चैप्टर नंबर सात, जिसका नाम है सामाजिक समस्याएँ, यह उपलब्ध है और आज इस चैप्टर को हम लोग पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूँ कि सत्र 2020-21 के लिए झारखंड शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा विषय नागरिक शास्त्र के लिए जिन तीन चैप्टर्स का अध्ययन करना जरूरी है, उसमें आपका चैप्टर नंबर सात भी शामिल है, यानी कि इस सातवें चैप्टर का अध्ययन आपको करना है। तो चलिए देखते हैं कि इस चैप्टर में क्या-क्या है। सामाजिक समस्याएं, चैप्टर का नाम है सामाजिक समस्याएं। तो कौन-कौन सी सामाजिक समस्याएं हैं उनको हम लोग अभी देखेंगे और महसूस करेंगे। मानव एक सामाजिक प्राणी है, बिल्कुल सही बात है। हम लोग समाज में रहते हैं, इसीलिए हम लोग सामाजिक प्राणी हैं। समाज में ही उसे हर सुख और खुशी मिलती है। कोई समस्या आने पर वह समाज में ही इसका समाधान ढूंढता है। बच्चों, मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो अकेला नहीं रह सकता। यदि कहीं दूर निर्जन किसी पहाड़ या किसी जंगल में मकान बनाकर रहना पड़े तो कोई व्यक्ति नहीं रहेगा, भले ही उसे हर सुविधा क्यों न दी जाए। वो समाज में रहेगा, सबके साथ मिलजुल कर रहेगा, आपस में झगड़े भी करेगा, किंतु फिर भी रहेगा समाज में ही। ठीक है। निश्चित रूप से व्यक्ति और समाज का अन्योन्याश्रय संबंध है। कहने का मतलब व्यक्ति को समाज से कुछ चाहिए और समाज को व्यक्ति से कुछ चाहिए, दोनों एक दूसरे पे निर्भर हैं। एक के बिना दूसरे की परिकल्पना संभव नहीं है। परंतु कभी-कभी समाज में कुछ ऐसी बातें हो जाती है जो व्यक्ति के लिए उचित नहीं कही जा सकती और निंदनीय समझी जाती है, माने निंदा के योग्य समझी जाती है। इस पाठ में कुछ समस्याओं की चर्चा करेंगे, जैसे बाल विवाह, नशाखोरी, बाल श्रम और मानव व बाल तस्करी। बाल तस्करी माने बच्चों की तस्करी।
तो एक एक करके हम लोग देखेंगे। बाल विवाह जो child marriage होता है, बहुत कम समय में शादी कर दिया जाना। नशाखोरी समझते हैं आप लोग, मद्यपान जिसको बोलते हैं। बाल श्रम जिसको हम लोग child labour बोलते हैं अंग्रेजी में। और बाल तस्करी, है ना, बच्चों को तस्करी करके गलत कामों में लगा देना, ये सब बाल तस्करी में आता है। तो चलिए हम लोग पहले बाल विवाह को देखते हैं। देखिए, बाल विवाह आपको इसमें एक चिट्ठी है, है ना। ये चिट्ठी कल्पना नाम की एक महिला है या लड़की है जो कहिए, वो अपनी सहेली सीमा को लिख रही है। तो क्या लिखती है देखिए। बच्चों, आप अपना पाठ्यपुस्तक को खोल लीजिए, सिर्फ वीडियो नहीं देखिए, है ना, दोनों को एक साथ देखिए। लिखा हुआ है, प्रिय सीमा, कई वर्ष बीत गए तुमसे मिले हुए, इस दरमियान तुमसे कोई बात भी नहीं हुई। कहने का मतलब, ये जो कल्पना नाम की जो लड़की है या महिला है, वो अपनी सहेली सीमा को याद करते हुए बोलती है, लिखती है कि कई वर्ष बीत गए तुमसे मिले हुए, यानी कि दोनों कक्षा में एक साथ पढ़ते थे, तो कई साल हो गए। इस दरमियान तुमसे कोई बात भी नहीं हुई। पहले तो फ़ोन वोन की सुविधा नहीं थी ना बच्चों, और एक दूसरे का नंबर भी कैसे मिलेगा जब तक मतलब मुलाकात नहीं होगी, तो कहीं दूसरे जगह में शादी हो जाएगी, किसी बच्ची की शादी दिल्ली बम्बई हो जाती है, और यदि फ़ोन नंबर नहीं है तो कैसे कांटेक्ट होगा, नहीं होगा ना। तुम्हारा पता मुझे मुश्किल से ही मिल सका। मुझे अपने स्कूली दिनों के खुशी के लम्हे अब भी याद हैं। हम दोनों पढ़ाई में अच्छे थे। कौन दोनों पढ़ाई में अच्छे थे? सीमा भी और कल्पना भी, दोनों पढ़ाई में अच्छे थे। परीक्षा में हमारे बीच मुकाबला होता था। हम अपने भविष्य के लिए कई सपने देखते थे, परंतु अब मेरी आशाएं और सपने बच्चों के लिए है। तुम्हें तो यह पता ही है कि जब मैं कक्षा सात में थी उसी समय मेरी शादी कर दी गई थी। किसकी शादी कर दी गई थी? कल्पना की। मैं शादी के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी, लेकिन परिवार और समाज के दबाव में मैं झुक गई। देखिए, अभी हमने कहा कि मनुष्य समाज में रहता है और समाज से कुछ पाता भी है, लेकिन यहाँ समाज के आगे झुक गई है ना, और कम उम्र में शादी के लिए तैयार होना पड़ा।
मैं पंद्रह साल की थी जब मेरी बेटी का जन्म हुआ था। इसके दो वर्ष बाद मेरे बेटे का जन्म हुआ। मैं अपने बेटे को लेकर हमेशा चिंतित रहती हूँ। हम चारों के लिए खाना जुटा पाना ही मुश्किल का काम होता है। यानी कि कल्पना की एक बेटी है जो बड़ी है और एक बेटा है जो उससे छोटा है, दो साल छोटा है। मेरे पति शहर में रिक्शा चलाते हैं। मैंने कल्पना की जो पति हैं, हस्बैंड हैं, वो रिक्शा चलाते हैं। तुम समझ सकती हो कि कोई रिक्शा चालक कितना कमाता होगा। समस्या तब बढ़ जाती है जब कोई अस्वस्थ हो जाता है। मतलब जब बीमार पड़ जाता है तो पैसा कहाँ से आएगा? एक रिक्शा चलाने वाला कितना पैसा कमाएगा? मेरा बेटा जन्म से ही मानसिक रूप से कमज़ोर है। रुपए के अभाव में उसका समुचित इलाज करवा नहीं पा रही है। मेरा स्वास्थ्य भी प्रायः खराब रहता है। अब कम उम्र में शादी हो गई तो स्वास्थ्य तो खराब रहेगा ही और सही भोजन भी नहीं मिला होगा गरीबी के कारण। मेरी बेटी इस समय चौथी कक्षा में पढ़ती है, लेकिन अगले साल से उसका स्कूल जाना शायद बंद हो सकता है। घरेलू काम मुझसे नहीं संभल पाता। कितनी मने दर्दनाक चिट्ठी है ये। मैंने एक लड़की है कल्पना जो सातवीं तक पढ़ती थी और पढ़ाई में अच्छी थी, लेकिन उसकी शादी कर दी कर दी जाती है। पहले एक बेटी जन्म लेती है, फिर एक बेटा जन्म लेता है। बेटा बचपन से ही बीमार है, पिताजी उसके यानी कि पति उसके रिक्शा चलाते हैं, बहुत कम पैसा आता है घर में। अब कल्पना की भी तबीयत ठीक नहीं रहती है और अगले साल से जो बेटी है वो भी पढ़ाई करने स्कूल नहीं जा सकेगी क्योंकि उसको घर का काम करना पड़ेगा। बच्चों, यहाँ आप देख रहे हैं कि बाल विवाह ने किस प्रकार से चार लोगों के जीवन को बर्बाद कर दिया है। एक व्यक्ति का जीवन यहाँ बर्बाद नहीं हुआ है, यहाँ कल्पना का जीवन बर्बाद हुआ है, कल्पना के पति का जीवन भी बर्बाद ही है और दोनों बच्चों का जीवन भी बर्बाद है। चलिए आगे देखते हैं पत्र का जवाब क्या देती है सीमा। पत्र का जवाब, प्रिय कल्पना, एक महीना पहले तुम्हारा पत्र मिला, व्यस्ततावश मैं ससमय पत्र नहीं लिख सकी। मैंने वो लिख रही है अपनी सहेली कल्पना को कि तुम्हारी चिट्ठी एक महीना पहले मिली, लेकिन व्यस्त रहने के चलते मैं सही समय पर जवाब नहीं दे सकी। तुम्हें तो पता है कि मैं गढ़वा में एक विद्यालय में अध्यापन करती हूँ, यानी कि टीचर हूँ। कौन? सीमा, है ना। मेरे पति भी बैंक में अधिकारी हैं। लो, मैंने कितना अच्छा नहीं, अपने भी अपने टीचर है और पति बैंक में अधिकारी हैं।
अधिकारी देखिए थोड़ा गलत लिखा, आधिकारी लिख दिया गया है ना, इसको अधिकारी पढ़िएगा। मेरी छः माह की एक बेटी है, वह मम्मी पापा की लाडली है। हम उसे अच्छी शिक्षा देने देना चाहते हैं, देने चाहते नहीं, देना चाहते हैं होगा। हम दोनों की आमदनी इतनी है कि अच्छे संस्थान में पढ़ाने में हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। हम उसकी छोटी बड़ी आवश्यकताओं का ख्याल अभी से रखते हैं। हम तीन लोगों का परिवार बड़े मज़े से चल रहा है। रविवार या अवकाश के दिन हम नज़दीक कहीं घूमने निकल जाते हैं। साल में दो बार हम बाहर सैर पर जाते हैं। भगवान ने हमें बहुत सारी खुशियाँ दी है। हम चाहते हैं कि हमारे दिन ऐसे ही बीते। तुम्हारे पत्र की प्रतीक्षा रहेगी। तो सहेली सीमा। बच्चों, ये पत्र का जवाब मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि अपने बारे में तो यहाँ लिख दिया गया, लेकिन अभी चाहिए, अब खुद भी टीचर हैं और खुद टीचर हैं, पति बैंक में हैं, तो कुछ सहयोग करना चाहिए था। अब तो जो बाल विवाह हुआ तो हुआ, वो तो ठीक ही है, लेकिन अपने बारे में सिर्फ लिखना ठीक नहीं लगा मुझे। लेकिन चलिए ठीक है, अब आपको समझना ये है कि किस प्रकार से बाल विवाह ने जीवन को बर्बाद किया। और देखिए इनकी, और ये जो टीचर हैं उनकी शादी तो समय पर हुई, पढ़ लिख कर हुई, नौकरी होने के बाद हुई, तो अच्छे घर में हुई, अभी बच्चे को भी कोई दुख नहीं है। तो इसलिए बच्चों पढ़ना बहुत ज़रूरी है, लड़कों को भी लड़कियों को भी। बाल विवाह सामाजिक कुरीति है। बाल विवाह का सम कुरीति है माने कि बाल विवाह नहीं होना चाहिए, खराब चीज़ है। बाल विवाह का संबंध आमतौर पर भारत में कुछ समाज में प्रचलित सामाजिक प्रक्रियाओं से जोड़ा जाता है। कानूनन विवाह योग्य आयु लड़कों के लिए 21 वर्ष एवं लड़कियों के लिए 18 वर्ष निर्धारित की गई है, परंतु इस कानून के बावजूद बाल विवाह के मामले आए दिन हमारे सामने आते हैं। इस तरह के अधिकतर मामले खराब सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि में देखने को मिलते हैं। यानी कि जिनके घरों में खाने पीने की कोई असुविधा नहीं है, पढ़ा लिखा घर है, सब कुछ ठीक ठाक है, तो वहाँ बाल विवाह नहीं होता है। बाल विवाह वहीं होता है जहाँ ज़्यादा गरीबी है। अशिक्षा भी एक प्रमुख कारण है। भारत के कुछ क्षेत्रों में बाल विवाह के मामले बहुत अधिक देखने को मिलते हैं। वस्तुतः बाल विवाह कानून की दृष्टि से एक अपराध है, मतलब ये गलत है, कानूनन तो सज़ा मिलनी चाहिए जो का जो बाल विवाह करवाने में सहायता करता है।
इसके अनुसार यदि 21 बरस से कम आयु का लड़का और 18 वर्ष से कम आयु की लड़की की शादी होती है तो यह दंडनीय है। दंडनीय माने उसमें सजा का प्रावधान है। बाल विवाह निषेध कानून के तहत इस तरह की शादी करवाने वाले या योगदान देने वाले व्यक्ति, वर एवं वधु पक्ष के माता पिता, रिश्तेदार, बाराती, विवाह करवाने वाले पंडित दंड के भागी बनेंगे। सोचिए, यदि इक्कीस बरस से कम का लड़का और 18 वर्ष से कम की लड़की की शादी होती है तो वर वधु तो है ही हैं जिम्मेवार, माता पिता भी हैं, रिश्तेदार भी हैं, बाराती जो इसमें आएँगे ना वो भी दोषी माने जाएँगे। और यहाँ तक कि विवाह करवाने में जो पुरोहित या पंडित होंगे ना वो भी दंड के भागी माने जाएँगे। आगे देखिए, बाल विवाह बाल विवाह निषेध अधिनियम का उल्लंघन है। देखिए, कानून तो है हमारे देश में, कानून का नाम है बाल विवाह निषेध अधिनियम, तो इसका ये उल्लंघन है यदि कोई बाल विवाह करता है या करवाने में साथ देता है तो। इसका नकारात्मक प्रभाव लड़के एवं लड़कियों दोनों पर पड़ता है। इसके फलस्वरूप उनके शारीरिक विकास, स्वास्थ्य, मानसिक एवं भावनात्मक स्थिति, शिक्षा आदि पर बुरा प्रभाव पड़ता है। कम उम्र में शादी के फलस्वरूप जो बच्चे पैदा होते हैं वे प्रायः कमज़ोर होते हैं। इसका एक दुष्प्रभाव यह भी होता है कि इससे बाल मृत्यु दर में वृद्धि होती है। बच्चों, कड़ी दर कड़ी माने हर चीज़ खराब हो जाती है। एक चीज़ खराब हुई माने आगे की सारी चीज़ें खराब हो जाती है। समझ रहे हैं बात को? हम्म, कम उम्र की लड़कियाँ माँ बनने के दायित्वों का निर्वहन भली भांति नहीं कर पाती है। सरकार बाल विवाह को रोकने के लिए कई कदम उठा रही है। शिक्षा के विस्तार के जरिए विभिन्न संचार माध्यमों में विज्ञापन के द्वारा तथा नुक्कड़ नाटकों, कार्यशालाओं आदि के द्वारा बाल विवाह से होने वाली हानियों को बतलाया जा रहा है। बच्चों, विद्यालय में भी हम लोग ये बात बोलते हैं, है ना, समझाते हैं, ताकि इसका मानसिक असर पड़े बच्चों पे कि कम उम्र में शादी के लिए यदि कोई बहलाने फुसलाने का प्रयास करे या कोई माता पिता ही दबाव डालें तो उसको नहीं मानना है और शिक्षक को भी बताना है कि हमारे घर में ऐसा हो रहा है। पाठ्य पुस्तकों में बाल विवाह के नकारात्मक प्रभाव को शामिल किया जा रहा है ताकि बच्चों को अधिक से अधिक जानकारी दी जा सके। बात समझ गए बच्चों? अब आगे देखिए, बाल विवाह की रोकथाम के लिए बाल विवाह अधिनियम 2006 में निम्न प्रावधान किए गए हैं। जो कानून बनाया गया है 2006 में, उसका नाम है बाल विवाह अधिनियम 2006, है ना। तो उसमें क्या क्या है देखिए। बाल विवाह उसे कहते हैं जब लड़के एवं लड़की का विवाह क्रमशः 21 एवं 18 बरस से कम उम्र में कर दिया जाए। तो ये तो इससे तो रिकॉग्नाइज हो जाएगा, इक्कीस साल या अट्ठारह साल, अट्ठारह इक्कीस साल का लड़का या अठारह साल की लड़की, यदि उससे कम है तो बाल विवाह है। अगर कोई व्यक्ति, और एक बात और बोल रहा हूँ बच्चों, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अठारह साल की बच्ची हो गई तो उसका विवाह होना चाहिए, ये गलत बात है। उसे पढ़ाई करनी चाहिए, अच्छी से अच्छी पढ़ाई करनी चाहिए। मैट्रिक पास कर गए तो इंटरमीडिएट कीजिए, स्नातक की पढ़ाई कीजिए, एमए की पढ़ाई कीजिए। आगे आप जिस लाइन में जाना चाहते हैं, कोई ट्रेनिंग करना चाहते हैं, कोई जॉब की तैयारी करिए, कंप्यूटर की पढ़ाई कीजिए। ये क्या मतलब हुआ कि अठारह साल के हो गए तो शादी के योग्य हो गए? नहीं, गलत बात है। या कि इक्कीस के हो गए, लड़के सोचेंगे कि हम इक्कीस के हो गए, हम शादी के हो गए, ये गलत बात है। तो और अधिक उम्र में होनी चाहिए शादी, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति जिसकी उम्र 21 वर्ष से कम है और वह किसी 18 वर्ष से कम उम्र की लड़की से विवाह करता है तो इसे कानूनन अपराध माना जाएगा। ऐसी घटना होने पर ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध पुलिस में प्राथमिकी दर्ज कराई जा सकती है। समझ जाइए, प्राथमिकी जिसको हम लोग एफआईआर बोलते हैं बच्चों, पुलिस में यानी थाने में जाके। अगर लड़की के माता पिता या अभिभावक ऐसे विवाह की अनुमति देते हैं अथवा विवाह के संयोजन में सहायता प्रदान करते हैं या विवाह को रोकने में असफल होते हैं तो वे भी दंड के भागीदार होंगे। अगर कोई पुरोहित, पुरोहित माने पंडित जी, ऐसा विवाह संपन्न करवाते हैं तो वह भी दंड का भागीदार होगा। वाह, ये तो सही बात है। बाल विवाह को रोकने के लिए कोई भी व्यक्ति प्रथम दर्जे के जिला न्यायाधीश के पास याचिका दायर कर सकता है। झारखंड में प्रखंड विकास पदाधिकारी को बाल विवाह निवारण अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है तथा ऐसे मामलों की शिकायत उनसे भी की जा सकती है। माने ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बीडीओ साहब को खबर कर दीजिए, है ना। अपने अपने ब्लॉक के जो बीडीओ हैं उनको खबर कर दीजिए कि फलाने जगह बाल विवाह हो रहा है, बस, और कुछ नहीं करना है। आगे देखिए करामात क्या होती है। आगे, बाल विवाह से पीड़ित व्यक्ति पारिवारिक या जिला न्यायालय में ऐसे विवाह को अमान्य घोषित करवा सकता है। माने शादी हो जाने के बाद भी उसको अमान्य घोषित करवाया जा सकता है।
चलिए अब एक दूसरी समस्या हम लोग देखेंगे, नशाखोरी वाला, है ना। रोहित की कहानी। रोहित चौदह वर्ष का एक लड़का है, वह आठवीं में पढ़ता है। अच्छा, हाँ तो चौदह बरस है तो आठवीं में तो पढ़ेगा ही। कक्षा में वो बहुत मेहनती और मेधावी है। मेधावी माने कुशाग्र बुद्धि का है, तेज बुद्धि का है। पढ़ाई के अलावा विद्यालय की अन्य गतिविधियों में भी बहुत जोर शोर से भाग लेता है। वह फुटबॉल को का भी अच्छा खिलाड़ी है। देखिए कितनी सारी बातें अच्छी है उसके साथ में, है ना। वह फुटबॉल का भी अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वह बदला बदला सा लग रहा है। अपने दोस्त महेश के कहने पर वह नशा करने लगा है, जिस कारण उसके व्यवहार में धीरे धीरे कई परिवर्तन दिखाई पड़ रहे हैं। वह शारीरिक रूप से कमज़ोर दिखता है और बातों बातों में वह उग्र हो जाता है। ओह, अच्छा लड़का बर्बाद हो रहा है। विद्यालय का एक शालीन लड़का कभी कभी छोटी बातों को लेकर भी बहस करने लगता है। अब उसे ना तो पढ़ाई में मन लगता है और ना ही अन्य गतिविधियों में। एक दिन रोहित के शिक्षक मिस्टर अशोक ने उसे अलग से बुलाया और उसे मैत्रीपूर्ण भाव से बात की। शिक्षक ने उसे अपनी समस्या बताने को कहा। रोहित अंत में रोने लगा एवं अपनी पूरी कहानी उनसे कह डाली। मिस्टर अशोक ने उसे प्यार से समझाया एवं परामर्श दिया। उन्होंने रोहित के माता पिता से बात की तथा धैर्यपूर्वक साथ देने एवं सहयोग करने की सलाह दी। उनका सहयोग उसे नशा छोड़ने में काफ़ी सहायक होगा। कुछ ही दिनों में रोहित के स्वास्थ्य में सुधार होने लगा। उसका व्यवहार भी पहले की तरह अच्छा हो गया। अब उसे पढ़ाई तथा विद्यालय में अन्य क्रियाकलापों में भी मन लगने लगा। बच्चों देखिए, शिक्षक के पास गए तो समस्या का समाधान हो गया रोहित का, नहीं तो बहुत सारे लड़के तो ऐसे ही बर्बाद हो जाते हैं, समझे ना। चलिए आगे देखते हैं। नशाखोरी। रोहित की कहानी को पढ़िए। यह कहानी नशाखोरी पर है। आज देश की युवा पीढ़ी पश्चिमी सभ्यता में रंगने की होड़ के चलते नशाखोरी में संलग्न हो गई है। माने वेस्टर्न वर्ल्ड में क्या होता है, वहाँ थोड़ा नशापान ज़्यादा है, लेकिन वहाँ समझदारी भी ज़्यादा है। ऐसा नहीं है कि माने शराब पी रहे हैं तो बस पी ही रहे हैं, ये तो गलत बात है। युवाओं में फैलती नशाखोरी देश की बड़ी समस्याओं में से एक है। नशा एक ऐसी समस्या है जिससे नशा करने वाले के साथ उसका परिवार भी बर्बाद हो जाता है। परिवार से समाज, समाज से देश का निर्माण होता है। अतः परिवार की बर्बादी का असर देश पर अवश्य पड़ेगा। बच्चों, हम लोग सामाजिक समस्याओं की बात कर रहे हैं।
तो अभी दूसरी समस्या हम लोग बात करें नशाखोरी पर, है ना। नशाखोरी एक गंभीर स्वास्थ्य एवं सामाजिक समस्या है। नशाखोरी के लत के कारण टीबी, हेपेटाइटिस बी, कैंसर, पागलपन जैसी बीमारियां बड़ी तेज़ी से बढ़ रही। बच्चों, नशाखोरी का मतलब सिर्फ जो है वो शराब का नशा ही नहीं है। बहुत सारे लोग पान, गुटखा ये सब खाते हैं और खाते खाते फिर क्या होता है, उन लोगों का जो मुंह में कैंसर हो जाता है और भी कई तरह से बीमारियां हो जाती हैं। तो वो भी नशा ही है ना, ये सबसे बचना चाहिए। नशाखोरी के कारण लोगों में अपराधी प्रवृत्ति का जन्म होता है। सोच लीजिए, उससे ना क्रिमिनल बन जाता है आदमी नशाखोरी से। समाज में होने वाले अपराधों के कारणों में नशाखोरी एक प्रमुख कारण है। किशोर नशे का सेवन निम्न कारणों से करते हैं। कौन कारण है भाई नशा करने का, थोड़ा देखा जाए। वयस्कों की नकल, ओ इसका मतलब हुआ कि बड़े लोगों का नकल करना, बड़े लोगों का नकल करना। शराब एवं तंबाकू कंपनियों के आकर्षक विज्ञापन से प्रभावित होकर, ये भी बात है। अभिभावक एवं बच्चों में संवादहीनता के कारण, यदि अभिभावक और बच्चे आपस में बात नहीं कर रहे हैं, बात भी नहीं करते हैं, बेटा कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है, कोई देखने वाला नहीं है, तो क्या होगा ये सब ना। मित्रों का दबाव, माने फ्रेंड लोग का दबाव के चलते भी होता है। निराशावादी परिस्थिति से बचने के लिए, अच्छा यदि किसी लड़के में निराशावादी परिस्थिति आ गई है तो वो नशे की ओर झुक सकता है। परिवार में नशाखोरी के माहौल के प्रभाव से, यदि परिवार में नशाखोरी का माहौल पहले से है तो बच्चे में वो स्वाभाविक रूप से आ जाएगा। परीक्षा में असफलता, कई बार परीक्षा में फेल होने के चलते भी होता है। आसानी से नशीले पदार्थों की उपलब्धता, यदि मान लीजिए बहुत आसानी से नशा वाली चीज़ें अगल बगल मिलती है, शराब की दुकान है, गुटखा पाउच, ये सब सब अगल बगल में मिल जाता है तो उससे भी होगा। गलत धारणा की नशापान से ताकत में वृद्धि होती है। कई खिलाड़ी टाइप के जो लड़के होते हैं उन लोगों को ऐसे समझा दिया जाता है गलत तरीके से कि नशापान करोगे तो ताकत में वृद्धि हो जाएगी, तो ये सब चीज़ नशे का कारण हो जाता है। अब इसका दुष्प्रभाव देखिए, नशाखोरी के दुष्प्रभाव, एकाग्रता में कमी, माने आदमी एकाग्रचित होकर कोई काम नहीं कर सकता है। स्मरण शक्ति में कमी, माने मेमोरी पावर भी कम हो जाएगा। स्वयं पर नियंत्रण कम होना, अपने ऊपर कंट्रोल नहीं होगा। स्वच्छता में कमी, माने साफ सफाई भी नहीं रहेगा उसका।
इसके बाद शरीर का वजन कम होना, माने उसका जो वेट है वो कम हो जाएगा। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं, बीमारी हो जाएगी, पेट दर्द, ये दर्द, वो दर्द, है ना। अपराधी प्रवृत्ति का जन्म। बच्चों बॉक्स में देखिए ध्यान से, यह भी जाने, अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस प्रत्येक वर्ष 26 जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय, सिर्फ भारत की बात नहीं हो रही है, पूरे विश्व में नशा निरोधक दिवस मनाया जाता है। कब? 26 जून को। वास्तव में नशे का सेवन एक गलत आदत है, इससे कभी भी लाभ नहीं हो सकता। अतएव हमें नशे के सेवन से हमेशा बचना चाहिए। कहा जाता है, खुद से करो प्यार, नशा से करो इनकार। नशा एक ऐसी लत है जो एक बार किसी को लग जाती है तो उसे मौत के मुंह तक ले जाती है। एक नशेड़ी मरते मरते अपने परिवार को भी मार देता है। अब आगे देखिए, नशाखोरी से बचाव के उपाय। क्या उपाय है जी नशाखोरी से बचने का? नशा के आदी हो चुके किशोरों को अपनी समस्या को माता-पिता या अपने शिक्षकों से साझा करना चाहिए। हाँ, ये बात तो है, डरना नहीं चाहिए, अपने माता-पिता और शिक्षक को बताना चाहिए कि हमको नशे की आदत हो गई है। तो फिर यदि वो छोड़, माने उसको छोड़ना, छोड़ने की भी इच्छा पैदा होनी चाहिए। नकारात्मकता से बचना चाहिए। आवश्यकता पड़ने पर चिकित्सकों से सलाह अवश्य लेनी चाहिए। नशा मुक्ति केंद्र से भी परामर्श अवश्य लेनी चाहिए। नशाखोरी की ओर प्रेरित करने वाले सदस्य या मित्रों से दोस्ती करने से परहेज करना चाहिए। बच्चों नशाखोरी तो आप समझ गए। अब चलिए हम लोग मानव तस्करी को देखते हैं। देखिए यहाँ पे एक तस्वीर, एक बच्ची है, उसके मुंह को कैसे दबाया गया है, देख रहे हैं ना, मतलब उसको पकड़ के कहीं ले जाएंगे। मानव तस्करी या बाल तस्करी। अगले पृष्ठ पर दी गई गीता की कहानी को पढ़िए। गीता की कहानी मानव तस्करी की घटना है। मानव तस्करी मानवता के विरुद्ध किया गया एक अपराध है। यह विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जाने वाला मनुष्यों का व्यापार है, जिसमें मुख्य रूप से गुलामी, मानव अंगों का व्यापार, देह व्यापार या बाल श्रम आदि गैर कानूनी गतिविधियां शामिल हैं। वास्तव में मानव तस्करी एक संगठित अपराध है, जिसमें विभिन्न जगहों पर इसमें कई लोग सक्रिय होते हैं। इस तरह के अपराध में ज़्यादातर बच्चों और औरतों की खरीद बिक्री होती है। इसमें ज़्यादातर गरीब परिवार के बच्चों और औरतों को मानवता के अपराधी अपना शिकार बनाते हैं। अत्यंत गरीब व पिछड़े इलाकों में बिपता चाचा जैसे दलाल सक्रिय रहते हैं और उनकी गरीबी का फ़ायदा उठाकर या प्रलोभन देकर मानव तस्करी में संलग्न रहते हैं।
देखते हैं इसमें क्या है, गीता की कहानी। ये मानव तस्करी की कहानी है, इसको हम लोग देख लेते हैं। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो यहाँ तक तो कम से कम हम लोग देखें। गीता और मनीषा सातवीं कक्षा की विद्यार्थी है। एक लड़की का नाम है गीता, एक लड़की का नाम है मनीषा। दोनों पढ़ती है कौन क्लास में? सेवन में। गीता के दो छोटे भाई हैं। मनीषा ने देखा कि गीता कुछ दिनों से परेशान है। उसके पूछने पर गीता ने बतलाया कि उसके घर की हालत ठीक नहीं है, क्योंकि खेती से घर का गुजारा नहीं चलता है और उसकी वजह से घर में अक्सर तनाव का माहौल रहता है। गीता ने यह भी बतलाया कि उसके मुँह बोले चाचा बिपता उसके पिताजी को अक्सर कहते हैं कि वह गीता को शहर में अच्छी नौकरी दिलवा देंगे, जिससे घर की समस्या दूर हो जाएगी। लेकिन गीता के पिताजी उसे शहर भेजने से डरते हैं, क्योंकि कुछ वर्ष पहले उसके गांव की दो लड़कियां इसी तरह शहर गई थी, पर उनका आज तक कोई अता पता नहीं चला है। बच्चों देखिए यहाँ पर बात क्या हो रही है, गीता और मनीषा दो हैं बच्चियाँ। इसमें गीता के बारे में बात हो रही है कि गीता के दो ठो और भाई भी हैं छोटे, और जो भी है खेती बाड़ी से किसी तरह घर चल रहा है। गरीबी तो है, आपस में थोड़ी समस्या चलती रहती है। और गीता के एक मुँह बोले चाचा हैं, वो बार बार बोलते हैं कि गीता को हम टाउन में नौकरी दिला देंगे और इससे घर अब आराम से चलेगा, क्योंकि गीता शहर से पैसे भेजेगी, है ना। लेकिन गीता के पिताजी डरते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि पहले भी दो लड़कियां गांव की गई है शहर, लेकिन उनका कोई अता पता नहीं है। एक दिन गीता अपनी माँ को यह समझा रही थी कि बिपता चाचा ने उसे शहर में अच्छी नौकरी दिलाने का वादा किया है। वह यह भी कह रहे थे कि शहर में उसे रहने, खाने, पीने, घूमने, पहनने के अलावे पढ़ाई लिखाई की पूरी सुविधा मिलेगी। चाचा ने यह भी कहा है कि यदि उसे नौकरी पसंद नहीं आए तो वे उसे वापस गांव ले आएंगे। अतः वह बिपता चाचा के साथ शहर जाना चाहती है। देखिए गीता तैयार हो गई है ना। बिपता चाचा की बातों पर भरोसा कर एवं घर की आर्थिक तंगी के कारण उसकी माँ ने उसे भेजने के लिए पिता को मना लिया। मना लिया माने तैयार कर लिया। गीता के शहर जाने के लगभग तीन महीने तक बिपता ने गीता के माता पिता से उसकी बात कराता रहा और पैसे भेजता रहा, पर पिछले छः महीने से ना तो कोई फ़ोन आया ना ही पैसे। बिपता का भी कोई अता पता नहीं और गीता भी कहाँ है यह किसी को पता नहीं है।
सोचिए, तीन महीना तो ठगा होगा, है ना। वो चाचा जो था वो क्या किया होगा, तीन महीना तक तो पैसा वैसा भेज दिया, ज़्यादा ही करके पैसा भेजा होगा। तो गीता के मम्मी पापा को लगा होगा कि चलो बहुत पैसा आ रहा है, अच्छा है, और बात उत भी कराता था। उसके बाद उस लड़की को बेच दिया होगा, है ना। इसीलिए ना उसका फ़ोन आ रहा है ना कुछ आ रहा है, समझे। अब आगे क्या हुआ देखिए। मानव तस्करी एवं बाल तस्करी के तरीके। मानव तस्करी कैसे किया जाता है? प्रलोभन देकर, माने कि लालच दिया जाता है, धमकी द्वारा। कहीं कहीं तो लालच से काम नहीं चलता है तो धमकी दिया जाता है। जबरन बल प्रयोग द्वारा, कहीं कहीं तो एकदम ज़बरदस्ती भी होता है। कहीं कहीं अपहरण करके, अपहरण करके माने किडनैप करके लेके चल देता है, कहीं ले जाके बेच देता है। उसके बाद धोखे से। तो बच्चों इस बात का ध्यान रखना है, गरीबी ही सही लेकिन अपने गांव में रह के अपने विद्यालय में पढ़ाई करना है और आगे जब तक अच्छी तरह से हम पढ़ाई नहीं कर लेंगे हम शहर नहीं जाएंगे किसी के साथ। ये बात सभी लड़कियां और सभी लड़कों को याद रखना है, ठीक है। मानव तस्करी के और कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं? बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। आगे देखिए, मानव तस्करी के शिकार होने वाले लोग। अब तो सवाल यह है कि मानव तस्करी तो हो गई, लेकिन अब जिनको ले गया पकड़ के उसका क्या हुआ? मानव तस्करी के शिकार होने वाले लोग निम्नलिखित हो सकते हैं: बच्चे, लड़के व लड़कियां। माने बच्चों को, जिसमें लड़के लड़कियां कोई भी हो सकते हैं, उनको मानव तस्करी की जाती है। ज़्यादा पैसा कमाने की ललक वाले लोग, माने जिनको लगता है कि हम कम समय में ज़्यादा कमा लेंगे, उनका भी साथ भी ऐसा होता है। शहर की चमक दमक से प्रभावित लोग, कुछ लोगों को लगता है कि शहर में बहुत अच्छा है, सब कुछ है, गांव में तो मेरा कुछ नहीं है। लेकिन बच्चों ऐसा नहीं है। गांव में जो खेत खलिहान, झील झरने, जंगल पहाड़ हम लोग के हैं ना, वही बहुत अच्छे हैं। कम से कम साफ हवा और साफ पानी तो मिलती है, है ना। लेकिन शहर में तो आपको गंदगी के सिवा कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि जो ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग है वो आपके तो नहीं हो जाएंगे ना। अज्ञानी लोग, हाँ, जिसके पास ज्ञान नहीं है वो लोग भी वैसा करते हैं। आर्थिक रूप से पिछड़े क्षेत्र में रहने वाले गरीब परिवार। अब देखिए, मानव तस्करी से बचने के निम्न तरीके हैं। माने कौन कौन से तरीके हैं कि आप मानव तस्करी से बचिएगा। पहला, हमेशा सतर्क रहें, माने हमेशा सावधान आपको रहना है।
किसी परिचित अथवा अपरिचित के बहकावे में न आए। माने घर वाला भी कोई अपना नज़दीकी रिलेशन वाला भी यदि बहकाएगा तो भी नहीं बहकना है और दूर वाला बहकाएगा तो भी नहीं बहकना है। किसी अपरिचित को अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर और अन्य निजी जानकारी नहीं दें। कोई अपरिचित आदमी है जिसको आप जानते तक नहीं हैं, उसको ना अपना नाम बताइए, ना पता बताइए, ना मोबाइल नंबर दीजिए और ना निजी जानकारी दीजिए। किसी के बहकावे और प्रलोभन की जानकारी तुरंत अपने माता पिता को दें। यदि कोई आदमी बहका रहा है या फुसला रहा है, प्रलोभन दे रहा है कि तुमको हम दस हज़ार रुपया देंगे, तुम चलो टाउन में, वहाँ तुम आराम से पढ़ाई लिखाई करना, है ना, और वहाँ खाने पीने की कोई कमी नहीं है, वहाँ काम भी मिलेगा, जॉब भी मिल जाएगा, बहुत अच्छा रहेगा, चलो ये दस हज़ार अपने पापा को दे देना और चलो, है ना, ये सब चक्कर में नहीं पड़ना है। अपने अभिभावक या किसी विश्वसनीय व्यक्ति या संस्था का मोबाइल नंबर अपने पास अवश्य रखें। बच्चों, यदि आपके माता पिता का मोबाइल नंबर है तो उसको हमेशा अपने पास रखिए, उसको याद रखिए, या फिर किसी विश्वसनीय व्यक्ति का या संस्था का, गांव के जो मुंडा जी या मुखिया जी हैं उनका नंबर, गांव में जो शिक्षक हैं उनका नंबर, वो सब रखिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आवश्यकता पड़ने पर पुलिस का सहयोग लें, ये भी जरूरी है। मानव तस्करी को रोकने के लिए अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के तहत सभी प्रकार के मानव तस्करी को अपराध की श्रेणी में रखा गया है। इस कानून की धारा पाँच के अनुसार यह दंडनीय है। इसमें कानूनी प्रावधान निम्नवत है। बच्चों देखिए, इसके लिए कानून बहुत पहले बन गया था, 1956, देश आज़ाद होने के नौ साल के बाद ही बन गया था। इसका नाम है अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, है ना। इसमें क्या है भाई, प्रावधान क्या है? कोई भी व्यक्ति जो मानव तस्करी करता है एवं उसे पहली बार दोषी ठहराया गया है तो उसे कम से कम सात साल सश्रम कारावास, सश्रम कारावास माने वहाँ पर पत्थर तोड़ना पड़ेगा। कहाँ पर? जेल में। सश्रम माने मेहनत भी वहाँ करना है, तो पत्थर है ना तोड़ना है। दूसरे एवं आगे की स्थिति में आजीवन कारावास की सजा होगी, और यदि दोबारा फिर पकड़ाएगा वही आदमी तो उसको आजीवन कारावास की सजा होगी। पहली बार यदि ह्यूमन ट्रैफिक में वो शामिल होता है, ट्रैफिकिंग में शामिल होता है, मानव तस्करी में शामिल होता है कोई व्यक्ति, अभी जैसे कि गीता के चाचा जो गीता को ले गए ना, तो गीता के चाचा यदि पकड़ा जाएंगे तो उनको सात साल की सजा होगी। ठीक है, सात साल तक जेल में चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग, समझे, वहाँ चक्की पीसेंगे और पत्थर तोड़ेंगे और मार भी पड़ेगा।
समझे ना? और गीता के चाचा यदि दोबारा पकड़ा जाए यही काम करते हुए, तब तो आजीवन कारावास की सजा होगी। चलिए आगे। कोई भी व्यक्ति जो मानव तस्करी करने का प्रयास करता है या किसी दूसरे को इस कार्य में मदद करता है तो मान लिया जाएगा कि उसने यह अपराध किया है तथा वह सजा का हकदार होगा। बच्चों, यहाँ एक बॉक्स बना हुआ है, दाहिनी ओर देखिए, इसमें लिखा हुआ है यह भी जाने। झारखंड में मानव तस्करी को रोकने के लिए झारखंड पुलिस की एक विशेष इकाई एंटी Human trafficking यूनिट राज्य के आठ जिलों में काम कर रही है। खूंटी, दुमका, सिमडेगा, गुमला, रांची, चाईबासा, लोहरदगा एवं पलामू में ए एच टी यू कार्यरत है। वाह, ये तो बढ़िया बात है, क्योंकि इन्हीं जिलों की बच्चियों को मुंबई, कलकत्ता और दिल्ली भेजा जाता है काम के बहाने, और वहीं ये बच्चियां खप जाती हैं और कभी वापस लौट कर नहीं आ पाती। उसमें से कोई किन्हीं किन्हीं का सौभाग्य होता है जो लौट पाती है, अपने माँ बाप को, अपने भाई बहनों को देख पाती है, नहीं तो उनका लौट पाना भी मुश्किल है, है ना। तो झारखंड में मानव तस्करी को रोकने के लिए झारखंड पुलिस की एक विशेष इकाई जिसका नाम है एंटी Human trafficking यूनिट राज्य के आठ जिलों में काम कर रही है। कहाँ कहाँ जी? खूंटी, खूंटी भी जंगली क्षेत्र है, दुमका वो भी जंगली क्षेत्र है, सिमडेगा वो भी जंगल क्षेत्र अधिक है, गुमला, रांची यदि शहर को छोड़ दीजिए तो बाकी क्षेत्र तो जंगल है। उसके बाद चाईबासा तो सबसे ज़्यादा जंगल है, सारंडा के घने जंगलों में बहुत सारे गांव है। यहाँ से यहाँ जॉब जब नहीं मिलता है तो यहाँ से भी Human trafficking बहुत ज़्यादा होती है, लोहरदगा और पलामू। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए helpline number related to women and children in Jharkhand. देखिए पुलिस हेल्पलाइन के लिए आपको वह एक सौ नंबर दबाना होगा, वन जीरो जीरो। मोबाइल से हो जैसे भी हो, मोबाइल से ही यदि आप फ़ोन करते हैं तो एक सौ नंबर दबा दीजिएगा तो पुलिस को लग जाएगा। दस अंठानवे लगा दीजिएगा, वन जीरो नाइन एट, तो ये चाइल्ड लाइन इंडिया को लग जाएगा, माने जो बच्चों की जो ट्रैफिकिंग होती है ना वो। Missing child helpline Jharkhand C I D and D S S zero nine four seven one three zero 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 eight. Jharkhand state commission for protection of child right, इसका भी एक नंबर है। वुमेन हेल्पलाइन झारखंड दस इक्यानवे।
E Rahat one nine six seven, women and children cell Jharkhand, इसका भी नंबर देखिए सामने है। सभी बच्चों ये पाठ्यपुस्तक में है, वहाँ से देख लीजिएगा। एंटी Human trafficking झारखंड, इसका एक टोल फ्री नंबर है, सब टोल फ्री है, किसी में पैसा नहीं लगेगा। Jharkhand state children protection society है ना, directorate of social welfare Jharkhand, Jharkhand state human rights commission, ये सबका नंबर है। बाकी के अंतिम जो तीन नंबर है बच्चों, जीरो सिक्स फाइव वन, ये रांची का नंबर है ना, zero six five one three zero five nine nine nine, zero six five one two four zero zero seven four nine, zero six five one two four zero one one eight one, ये सब झा रांची का ये सब लैंडलाइन नंबर है, मोबाइल नंबर नहीं है, लास्ट का तीन ठो है ना। तो ये सब नंबर समय समय पर उपयोगी हो सकता है। अब आइए हम लोग देखते हैं बाल श्रम। बच्चों वीडियो लंबी हो रही है लेकिन अब कोई उपाय नहीं है, एक ही चैप्टर, इस चैप्टर को मैं समाप्त करना चाह रहा हूँ, थोड़ा सा बच जाएगा इसलिए इसी में इसको समाहित कर देता हूँ। आप लोग कोशिश कीजिएगा इस वीडियो को पूरा पूरा देखने का। चलिए, बाल श्रम। बच्चों को भगवान का रूप माना जाता है। वे हमेशा खुशी, मस्ती, मासूमियत और आशा जगाने का प्रयास करने वाले समझे जाते हैं। किसी देश के भविष्य का निर्धारण उस देश में बच्चों और महिलाओं के साथ व्यवहार होने वाले के साथ होने वाले व्यवहार के आधार पर होता है। लेकिन खनन, खनन माने माइनिंग, जो माइंस चलते हैं, कृषि, माता पिता के व्यापार में मदद, अपना स्वयं का लघु व्यवसाय जैसे खाने पाने पीने की चीज़ें बेचना या अन्य छोटे मोटे काम हो सकते हैं, में काम में लगे बच्चों को देखा जा सकता है। बच्चों हम लोग जैसा अपने क्षेत्र में देखते हैं तो होटलों में बच्चे हैं, माइंस में पत्थर तोड़ते हुए बच्चे पाए जा सकते हैं, उसके बाद किसी दुकान में काम करता हुआ कोई बच्चा दिख सकता है, और भी बहुत सारे जगहों में ईंट के भट्ठों में भी अपने माता पिता के साथ दिख जाएंगे, खेती के काम में तो दिखेंगे ही, हर जगह बच्चों से काम लिया जाता है। कुछ बच्चे पर्यटकों के गाइड के रूप में भी काम करते हैं, कभी-कभी उन्हें दुकानों और होटलों में काम में लगा दिया जाता है। कुछ लोग बच्चों से बलपूर्वक बक्से को बनाना, जूते पॉलिश, स्टोर के उत्पादों के भंडारण करना एवं साफ सफाई जैसे श्रम साध्य और दोहराव वाले काम लेते हैं। ये सभी काम बच्चों से सभी प्रकार के मौसम में लिया जाता है तथा उन्हें न्यूनतम वेतन भी दिया जाता है, नहीं दिया जाता है होगा। देख देखिए बच्चों, यहाँ फोटो में देखिए क्या क्या हो रहा है। एक बच्चा चाय बेच रहा है या चाय छान रहा है, है ना। मोटरसाइकिल गैरेज में एक बच्चा है, पत्थर तोड़ रहा है बच्चा।
तो बच्चों ये बता दूँ कि बचपन दोबारा फिर नहीं आता किसी के जीवन में, ऐसा नहीं करना चाहिए जो भी ऐसा करते हैं। यूनिसेफ के अनुसार दुनिया में दो से ग्यारह, दो से सत्रह साल के लगभग 2.5 करोड़ बच्चे बाल श्रम में लिप्त हैं। तो यूनिसेफ जो है ना, यूएनओ की संस्था, उसके अनुसार दुनिया में दो से सत्रह साल के लगभग ढाई करोड़ बच्चे बाल श्रम में लिप्त हैं, जबकि इसमें घरेलू श्रम शामिल नहीं है। माने घर वाला लेबर को छोड़ दीजिए, बहुत सारी बच्चियाँ जो हैं दूसरों के घर में जूठा बर्तन का काम करती है, उसको छोड़ दे, छोड़ के ढाई करोड़ है, उसको जोड़ देंगे तो पता नहीं दस करोड़ हो जाएगा कि बीस करोड़ हो जाएगा। इनके काम को बाल श्रम कहा जाता है। बाल श्रम की घटना वैश्विक है। वैश्विक माने ये वर्ल्ड वाइड है बच्चों, ये सिर्फ भारत की बात नहीं है। भारत में यह मुद्दा बहुत ही पेचीदा है क्योंकि भारत में बच्चे पुराने समय से ही अपने माता पिता के साथ खेतों में और अन्य प्रारंभिक कार्यों में मदद करते हैं। यहाँ बंधुआ मजदूरी की घटना होती रहती है। बंधुआ मजदूरी भी बाल श्रम से संबंधित है, जो शोषण का सबसे सामान्य रूप है। बाल श्रम के अंतर्गत बंधुआ मजदूरी का अर्थ माता पिता द्वारा अत्यधिक ब्याज की दरों की अदायगी के कारण कर्ज के भुगतान के लिए बच्चों को मजदूरी, मजदूरों के रूप में कार्य करने के लिए मजबूर करना पड़ता है। बच्चों यहाँ एक शब्द आ रहा बंधुआ मजदूरी। बंधुआ मजदूरी का मतलब ये हुआ कि पहले के समय में, अब तो ये संभव नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं-कहीं देखने को मिल सकता है कि किसी गांव के जो पूंजीपति आदमी होते हैं, जमींदार किस्म के आदमी होते हैं, उनके यहाँ किसी किसी को जीवन भर बेगारी करनी पड़ती है। बेगारी माने उसको ज़िंदगी भर काम करना है। क्यों काम करना है? क्योंकि उसके पिताजी के पिताजी ने लोन लिया था। किससे? वही जो सेठ या साहूकार हैं जो गांव के, तो गांव के साहूकार से पैसा लिए थे, मान लीजिए एक दो हज़ार रुपया या कुछ भी पैसा लिए थे, तो उसका सूद नहीं दे पाए, तो सूद नहीं दे पाए तो अब काम करो फ्री में, समझे। अब देखिए बॉक्स में लिखा हुआ है बाल श्रम के कारण। बाल श्रम के क्या कारण है? एक अत्यधिक जनसंख्या। घरों में यदि एक बच्चा होगा, दो बच्चा होगा तो किसका बच्चा जाएगा काम करने? नहीं जाएगा। लेकिन छः गो सात गो बच्चे रहेंगे घर में, पाँच गो, तो उस स्थिति में उसमें से एक दो काम करने निकल जाएंगे। उसके बाद अशिक्षा है और गरीबी है। अब देखिए बाल श्रम के लिए कोई कानून है या नहीं, उसको थोड़ा हम लोग देखते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही भारत में बाल श्रम की समस्या एक चिंता का विषय है। इसके निवारण के लिए सरकार की भूमिका को महत्वपूर्ण माना गया। संविधान निर्माताओं ने भी बाल श्रम की समस्या से अवगत थे, अतः उन्होंने संविधान में इससे संबंधित प्रावधान किए।
संविधान के अनुच्छेद 24 के अनुसार 14 साल से कम उम्र के बच्चों से बाल मजदूरी कराना दंडनीय है। अनुच्छेद 21 में प्रावधान किया गया है कि राज्य 6 से 14 साल के बच्चे एवं बच्चियों के लिए मुफ्त शिक्षा हेतु सभी आधारभूत संरचना एवं संसाधन उपलब्ध कराएगा। सन 1986 में भारत सरकार के द्वारा बाल श्रम को रोकने के लिए कानून बनाया गया। यह कानून बाल श्रम अधिनियम निषेध एवं नियमन 1986 के नाम से जाना जाता है। इस कानून में निम्न प्रावधान किया गया है। चौदह बरस से कम उम्र के बच्चे एवं बच्चियों से होटल, कारखाना, रेलवे स्टेशन, बंदरगाह, दुकान, खदान जैसी जगहों पर मजदूरी करवाना दंडनीय है। खतरनाक उद्योगों जैसे बीड़ी, कालीन, सीमेंट, माचिस, साबुन, चमड़ा, भवन निर्माण आदि में बाल मजदूरी निषेध माना गया है। कोई भी व्यक्ति बाल मजदूरी करवाता है, यदि उसका यह अपराध प्रथम बार सिद्ध होता है तो उसे तीन महीने से लेकर एक बरस की सज़ा या बीस हज़ार रुपये जुर्माना या दोनों हो सकता है। यदि वह इसकी पुनरावृत्ति करता है तो उसे छः महीने से दो बरस की सज़ा का भी प्रावधान है। इसीलिए जो कोई भी होटल चला रहे हैं, आप लोग सावधान हो जाइए। आपके होटल में यदि कोई बच्चा काम कर रहा है और यदि आप पकड़े जाते हैं, और पकड़े क्या, आप पकड़े जाएँगे निश्चित, है ना, तो उस परिस्थिति में आपको तीन महीने से एक साल की कैद होगी और ऊपर से बीस हज़ार रुपया आपको जुर्माना भी लगेगा, है ना। पहली बार में, प्रथम बार में तीन महीने से एक बरस की सज़ा और बीस हज़ार रुपये जुर्माना या फिर दोनों, है ना। और यदि इसकी पुनरावृत्ति होती है, माने उस इसके बाद भी, उस सज़ा पाने के बाद भी आप फिर होटल में आप बच्चों से काम लेते हैं, तो इस बार तो आपको छः महीने से दो साल की सज़ा होगी। फिर समझिएगा, इसलिए बच्चों से काम मत लीजिए, बच्चों को स्कूल भेजना है, ना कि उनसे काम लेना है। बच्चों, जानने योग्य शब्द आप यहाँ देखिए, जानने योग्य शब्द में बाल विवाह को child marriage बोलते हैं, मानव तस्करी को Human trafficking बोलते हैं, बंधुआ मजदूर को बॉन्डेड लेबर बोलते हैं, दुष्प्रभाव को साइड इफेक्ट बोलते हैं। कानून को हम लोग अंग्रेजी में लॉ बोलते हैं और नशाखोरी को drug addiction बोलते हैं। ठीक है, तो ये सारे शब्द हैं अंग्रेजी में। और इसके अलावे कुछ प्रश्न प्रश्नोत्तर भी हैं, उसकी चर्चा हम लोग बाद में करेंगे, क्योंकि चैप्टर बहुत लंबा हो गया है ना। तो अभी तक हम लोगों ने किन किन बातों की चर्चा की, सबसे अंत में हम लोगों ने बाल श्रम की चर्चा की। बाल श्रम के पहले हमने हम लोगों ने किस चीज़ की चर्चा की, हम लोगों ने मानव तस्करी की चर्चा की। और उसके पहले हम लोगों ने किस चीज़ की चर्चा की, मानव तस्करी के पहले हम लोगों ने नशाखोरी की चर्चा की।
और सबसे पहले हम लोगों ने किस चीज़ की चर्चा की बच्चों? सबसे पहले हम लोगों ने बाल विवाह की चर्चा की। तो इस प्रकार से ये कुल चार सामाजिक समस्याओं का सामना हम लोग, हमारा समाज तो कर ही रहा है और हम लोग भी इससे अवगत हुए। तो बच्चों, आप लोग कोशिश करिए इस वीडियो को पूरा का पूरा देखिए, सुनिए ध्यान से, ठीक है, और इस चैप्टर को भी अच्छी तरह से पढ़ जाइए, ठीक है बच्चों। इस तरह से हमारा चैप्टर नंबर सात जो है वो एक ही वीडियो में समाप्त भी हो गया है। कुछ प्रश्नोत्तर हैं, वैसे ध्यान से आप वीडियो सुनिएगा तो सभी प्रश्नों के हल आप दे सकते हैं, बावजूद उसके प्रश्नोत्तर के लिए मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, ठीक है बच्चों। जय हिंद बच्चों।